Hi friends, welcome to my channel. तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। तो आज हम बनाएंगे एक मल्टीपर्पज़ ऑर्गेनाइज़र। तो उसके लिए हमें सबसे पहले ये क्विल्टेड पीस चाहिए। इसका मेजरमेंट है 22 बाय 9.5 इंचेस। इसका एक लाइनिंग पीस भी चाहिए होगा हमें। अब उसके बाद 8 बाय 10 इंचेस का एक क्विल्टेड पीस चाहिए। उसके बाद 22 बाय 5 इंचेस का एक क्विल्टेड पीस चाहिए, जिसका हमें एक लाइनिंग पीस भी चाहिए होगा।
अब हमें बैग में लगाने के लिए हैंडल चाहिए, ज़िप चाहिए और ये लेस चाहिए, कोर यानी कि। अब हम यहाँ से कर्व कर लेंगे इसको। देखिए मैंने यहाँ पर ऑलरेडी कर्व्ड किया हुआ है। अब यहाँ से हम 4 इंचेस लेंगे। यहाँ पर एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करेंगे और यहाँ से इस वाले पोर्शन को हम कट कर देंगे। उसके बाद हमें 9.5 इंचेस का ज़िप लेकर इधर अटैच करना है, ऐसे करके सिलाई कर देना है इसके ऊपर और यहाँ से प्रेस्टीज दे देना है। सेम एज हम इसमें भी करेंगे, यहाँ से सिलाई कर देंगे और आगे से प्रेस्टीज दे देंगे। तो ये ज़िप लग गया है मेरा। अब ये ज़िप लग जाने के बाद हम अपना लाइनिंग पीस लेंगे और इसके ऊपर ये पॉकेट लगाएंगे, अटैच करेंगे। तो इसके लिए हमें पहले इसके ऊपर ज़िप लगाना है 8 इंचेस का, प्रेस्टीज दे देना है। ये देखिए मैंने दोनों ज़िप रेडी कर लिया है अपना। अब इसके बाद हमें रनर डालना है इन दोनों में। तो देखिए मेरा रनर डल गया दोनों में। अभी हम ये वाला पीस लेंगे अपना और ये वाला पीस लेकर लाइनिंग पीस के ऊपर ये वाला पीस चिपकाएंगे हम। उससे पहले मैं आपको एक चीज़ बोल देती हूँ कि मैंने यहाँ पर बोरी का इस्तेमाल किया है। अगर आप चाहें तो फोम का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। इसको मैंने क्विल्ट इसलिए किया क्योंकि ये कपड़ा मेरा बहुत ज़्यादा पतला था। तो अगर आपका मोटा कपड़ा है तो क्विल्ट करने का ज़रूरत नहीं है। तो अब हम ये लाइनिंग पीस के ऊपर ये पॉकेट चिपका देंगे, ऐसे करके पूरा सिल देंगे इसको। तो सबसे पहले ऐसे फोल्ड करके थोड़ा सा ज़िप को सिल देंगे। अगर आपको फोल्ड नहीं करना है तो आप ऐसे करके भी सिल सकते हैं, ये इजी मेथड होता है। उसके बाद आप पूरा सिल दीजिए इसको।
उसके बाद हम अपना फाइनल फैब्रिक लेंगे और इसको लाइनिंग पीस को इसके ऊपर चिपका देंगे। तो ये देखिए मैंने चिपका लिया है अपना लाइनिंग पीस इसके ऊपर। अब हम ये वाला पीस लेंगे अपना और इसके ऊपर हम ज़िप अटैच करेंगे। अब ज़िप को उल्टा करके सिलाई लगा देना है और उसके बाद प्रेस्टीज दे देना है। अब ये वाला जो पीस है मेरा लाइनिंग पीस, इसके ऊपर लगाकर ज़िप को सिल दूंगी मैं। ज़िप के ऊपर लगाकर सिल देना है। अब हम इसके ऊपर अपना लाइनिंग पीस को उल्टा करके लगाएंगे। इसको ऐसे उल्टा कर देंगे और लगा देंगे, इसके ऊपर पेस्ट कर देंगे। फिर इसको सीधा करना है। तो ये मैंने सिल दिया है। अब इसको ऐसे करके इसके ऊपर प्रेस्टीज दे देंगे हम। अब इसके बाद हमें ये वाला पीस लेना है अपना। प्रेस्टीज देके मैंने सब तरफ सिलाई लगा दिया है, निकालना है और इसको ऐसे करके अटैच कर देना है। इन दोनों का मिडल निकाल लीजिए, उसके बाद ऐसे करके सिल दीजिए। अब सिल देने के बाद अब हम ऐसे करके फोल्ड करेंगे और ऐसे करके सिलाई कर देंगे। अगर आपका ये पूरा ना आए तो आप थोड़ा सा और ऊपर से गुलाई काट सकते हैं, क्योंकि कभी कभार क्या होता है पूरा नहीं आता, तो आप गुलाई काट लीजिए, थोड़ा सा इसको छोटा कर लीजिए। तो दोनों तरफ से सिल देंगे हम अब इसे। तो ये देखिए मैंने सिल दिया है। ये थोड़ा मेरा पूरा नहीं आ रहा था तो मैं थोड़ा इसका गोलाई काट दिया। तो ये देखिए मैं, मैंने इसको सीधा करके कोर लगा लिया है इसके ऊपर। तो ये मैं एक बार खोल के दिखा देती हूँ आपको। ये कुछ ऐसा दिख रहा है। इसके अंदर काफ़ी स्पेस है, इसके अंदर एक ज़िपर अटैच्ड है और बाहर में भी एक ज़िप लगाया है। अब हम इसके ऊपर हैंडल लगाएंगे। तो हैंडल के लिए हमें सबसे पहले ये एक हैंडल लेना है जो कि मेरा 8.5 इंचेस का है। इसको कट करके हम इसके ऊपर पेस्ट कर देंगे। देखिए मैंने इसके ऊपर पेस्ट कर दिया है। मैं एक वीडियो पोस्ट करूंगी जिसमें मैं हैंडल लगाना सिखाऊंगी, तो आप वहां से देख सकते हैं कि हैंडल कैसे लगाएंगे हम। तो ये देखिए हमारा एक पॉकेट हो गया। उसके बाद हमारा अंदर एक पॉकेट हो गया और ये बीच में काफ़ी स्पेस है।
आप इसमें अपनी दवाइयाँ रख सकते हैं, अपना ज्वेलरी का सामान रख सकते हैं, एज अ लंच बैग भी इसको यूज़ कर सकते हैं। इसमें अपना कुछ भी सामान रखा जा सकता है, नहीं तो आप अपना स्विंग का सामान भी इसमें रख सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने इसमें अपनी टोपियाँ रखी हैं, सारी कैप्स रखी हैं अपनी। देखिए यहाँ पर पूरा अच्छे तरीके से मेरा ये सारा कैप्स आ गया है, बहुत ज़्यादा फिट आया है। So thank you for watching my video. अगर आपको मेरा चैनल का वीडियोस अच्छा लगता है तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए। सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। थैंक्स।